कर सामने आ रही है अलवर से सांसद बाबा बालकनात ने स्तीफा दे दिया है लोकसभा की सदस्ता से स्तीफा दिया है तिजारा से विधायक चुने गई है बालकनात आपको बता दे ऐसे बे उन्होंने अपनी लोकसभा की सदस्ता से स्तीफा दे दिया है क्योंकि इससे पहले तीन सांसद जो हैं वो अपना स्तीफा दे चुके हैं ऐसे में अब इंतजार बाबा बालकनात का था बाबा बालकनात ने भी अपने पद से स्तीफा दे दिया है अलवर से सांसद और अब विधायक वो हैं क्योंकि तिजारा से उन्होंने चुनाव लड़ा था और विधायकी क चुनाव वो जीते हैं, राजस्तान के अलवर से भाजपा के सांसद बाबा बालकनात ने अपनी लोगसभा की सदसता छोड़ दी है, उन्होंने आज लोगसभा देक्ष ओम बिल्ला से मुलाकात करोंने अपना स्टीफा सौपा समादा विनीद इस वक्त फोन लाइन पे हमारे साथ है, विनीद देखे सांसद बाबा बालकनात ने भी अपने पत से इस्तीफा दे दिया है, उन्होंने विधाय की का जो चुनाव जीता था, उसके बाद अपनी संसद से सदसता से इस्तीफा दिया है, क्या अपडेट आपके पस जी निशित तर्फ पर मैं आप पताना चाहूँगा कि जैसा कि हमने देखा कि जो चुनाब में जिन में सांसदों ने जीत हासिल की थी तर्फ पर अब जिस तरह से बीजेपी आलग कमानने तरह किया जो भी विधायक है जो सांसद हैं जो उन्होंने विधायकी का चुनाव लड़ा और वो जीत गए हैं वो अब विधायकी रहेंगे तो इसी कड़ी में अब हम देखते हैं कि पिजारास ते जो विधायक बने हैं बालखनाथ जो अलवर के सांसद हुआ करते थे उन्होंने अपना इस्तिफा जो है वो बहुत तॉप दिया है तो किंद्री ने तुरित जिसरे से बीजेपी आलाकवान की ओड़ते पर यह साफ तोर पर निदेश दिया गया था कि जीते हुए विधायक जो है वो अपना इस्तिफा देंगे और इसी कड़ी में बाबा बालकनाथ ने अपना इस्तिफा जो है वो दिया है अब देखने वाली बात होगी कि राज जी की जो रागनिती होती है उसमें उनकी क्या भूमिका होती है यह अब देखने वाली बात होगी लेकिन अब यह साफ हो गया है कि बाबा बालकनाथ भी विधायक को तौर पर ही काम करेंगे भूमी का क्या होती है विनीत वो अलग है लेकिन इस वक्त CM दाविदारों में भी उनका नाम चर्चा में है विनीत बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी देने के लिए